तो किसान साथियों नमस्कार, मैं राजेश कुमार मौर्य अपने चैनल RK Agri solution में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। किसान साथियों, इस वीडियो में हम आपको पूरा दिखाने वाला हूँ कि ठंड में जैसे आपको नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी में टमाटर या गोभी की नर्सरी डालना है तो किस तरीके से आप लोग नर्सरी डाल सकते हो और साथ ही साथ इस मेथड को आप बरसात में भी अप्लाई कर सकते हो। ठीक है साथियों, तो इस वीडियो में पूरा देखिएगा, हम स्टेप बाय स्टेप किस तरीके से गुड़ाई करके किस तरीके से खेत तैयार करते हैं और किस तरीके से सीड डालते हैं और किस तरीके से उसको पूरा हम ढकते हैं और कितने दिन में नर्सरी हमारी तैयार होती है। साथियों, अगर ठंड ज़्यादा है तो नर्सरी आपको दो से चार दिन एक्स्ट्रा ले लेती है, नहीं अगर ठंड कम है तो दो से चार दिन कम में नर्सरी आपकी जर्मिनेट हो जाती है साथियों। तो चलिए हम आपको वीडियो में एक एक स्टेप को दिखाते हुए बताते हैं कि किस तरीके से हम नर्सरी टमाटर की या गोभी की अभी नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी में डाल सकते हैं साथियों। चलिए आगे दिखाते हैं। उससे पहले आपको एक चीज़ और बता दूं साथियों, अगर आप लोग हमारे व्हाट्सएप ग्रुप लिंक से नहीं जुड़े हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक मिल जाएगी, आप वहां से हमसे जुड़ सकते हो और अपनी कोई भी समस्या का समाधान पा सकते हो। तो चलिए आगे वीडियो में हम आपको दिखाते हैं।
किसान साथियों, इस खेत को आप लोग देख रहे हो, इसको हमने बेड बनाया। पहले नंबर बेड की आप लंबाई चौड़ाई जान लीजिए। बेड हमने साढ़े तीन से चार फीट चौड़ा और दस फीट लंबा रखा है और इसकी नमी आप लोग देख सकते हो हाथ में, इससे ज़्यादा नमी होनी चाहिए, इससे कम नहीं होनी चाहिए। अब इसमें पानी दमारूंगा, हल्का सा पानी मार करके छोड़ दूंगा रात भर के लिए, फिर अगले दिन फिर इसकी गुड़ाई करूँगा साथियों। इस तरीके से आप साढ़े तीन से चार फीट चौड़ा और दस फीट लंबा आप एक बेड में आप दस ग्राम सीड आप डाल सकते हो। ठीक है साथियों, आप देख सकते हो इसकी जो चौड़ाई हमने कई बार दिखाया है और बताया भी है। तो ये हो जाता है आपका बेड का प्रिपरेशन अच्छे तरीके से। अब इसमें हम लोग फिर अभी एक बार इसमें खाद डाल देंगे, ठीक है, हल्की सी डीएपी खाद और गोबर की खाद, इतना डाल के हमने ऑलरेडी डाल कर ही गुणाई किया है, बट आपको बता रहा हूँ। आप इसमें थोड़ा सा डीएपी खाद, बहुत ही कम मात्रा, जैसे दस ग्राम का सीड डालना हो तो आप मुश्किल से पचास ग्राम आप डीएपी खाद डाल सकते हो बस, ठीक है। इतना डाल करके आप खेत की गुड़ाई कर दीजिए फिर से अच्छे से, और ऐसे छोटे-छोटे कूले बना लीजिए। हमारे यहाँ कूला बोलते हैं, अब आपके यहाँ क्यारी बोलते हैं, जो भी बोलते हैं, आप उसको अच्छे से बना लीजिए। फिर आप इसको, इसको अच्छे से गुड़ाई कर दीजिए। गुड़ाई करने के बाद आप इसको छोड़ दीजिए, ठीक है। अब इसमें आपको करना क्या है, जो आप सीड लाए हो, सीड लाने के बाद आप इसमें पूरे जब गुड़ाई करके अच्छे से मिट्टी मिला दोगे, इसमें आपको सीड को छींटना है।
दस ग्राम हर एक बेड के हिसाब से आपको सीड को इसमें छींटना है। साढ़े तीन बाई चार बाई दस दस फीट लंबा आपको बेड बनाना होता है। सीड छींटने के बाद अब आपको क्या करना है, इसको खुरपी से, आप देख रहे हो किस तरीके से खुरपी से इसको मिलाया जा रहा है। इस तरीके से आपको खुरपी से मिला देना। बहुत सारे किसान साथी हाथ से सोइंग करते हैं, गोदी लेकर के, डंडे लेकर के लाइन खींचते जाते हैं और उसमें बुआई करते हैं। इस तरीके से आपको खुरपी से उसको मिलाना होता है। मिला करके आप जैसे देखिए बराबर करते चले जा रहे हैं साथ में, आपको भी उसी तरीके से बराबर कर देना है। आप ये जो बेड देख रहे हो, एक बेड में दस ग्राम सीड हमने डाला हुआ है। इस तरीके से आपको खेत को प्लेन कर देना है। अब प्लेन कर देने के बाद इससे होता क्या है, सीड मिला देने से सीड नीचे चला जाता है। अब इसके बाद का प्रोसेस आप देखो। अब इसके बाद का प्रोसेस आप देख रहे हो कि इसमें पॉलीथीन जो है बिछाया जा रहा ताकि जो इसके अंदर थोड़ी सी गर्माहट रहे और इसके अंदर की जो नमी हो वो नमी ना ख़त्म हो। इससे क्या होता है, सीड ठंडी के लिए बहुत ही अच्छा होता है और अच्छे टाइम से पहले जर्मिनेट हो जाता है। नहीं अगर आप ऐसे जैसे आप प्लेन करके खेत छोड़ दोगे तो बहुत ही टाइम ज़्यादा ले लेता है। इस तरीके से आपको ऐसे पन्नी डालना है। फिर उसके ऊपर आपको ये पुआल, जो धान का पुआल होता है, आपको उसके ऊपर ऐसे डाल देना। अगर आपके पास धान का पुआल नहीं है, ज्वार बाजरा का भी अगर आपका है, तो उसको आपको इसके ऊपर से आप फैला दोगे। फैला देने से अच्छा हो जाता है साथियों। इस तरीके से जब आप इसको फैला दोगे तो इसके अंदर गर्माहट आएगी और सीड टाइम से जर्मिनेट हो जाएगा। इस तरीके से कर देने के बाद जो हमारा जो सीड होता है वो ज़्यादा से ज़्यादा क्या कहते हैं, पाँच से छः दिन के अंदर अंकुरण देखने को मिल जाता है। अगर अच्छी खासी धूप हो रही है, अगर धूप नहीं हो रही, ठंड ज़्यादा हो रही तो एक हफ्ता दस दिन टाइम ले लेता है। ये हमारा खेत पूरा ढक गया है। अब ये नर्सरी आराम से जर्मिनेट हो जाए। इस तरीके से आप लोग भी नर्सरी डाल सकते हो।